Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. UPSSSC PET जो कि आपका आज से चार पाँच दिन बचे हुए हैं, चार ही दिन कहेंगे बचे हुए हैं, तो हम लोग प्रैक्टिस सेट कर रहे थे, उनका रिवीजन कर रहे थे। ठीक है, यहाँ पे आपको सिर्फ रिवाइज करवाया जा रहा है। अभी तक आपने जितना जो कुछ पढ़ा है वो सिर्फ यहाँ पे रिवीजन हो रहा है, हम लोग डिस्कशन नहीं करते हैं डायरेक्ट। अब मैं आपको आंसर बताते हुए चला जाता हूँ ताकि आप क्वेश्चन को पढ़ के उसका आंसर जो है रिमाइंड कर पाएँ। जो आपने पढ़ा है वो ठीक है, जो नहीं पढ़ा है वो नए क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो आज से इस क्लास में लगभग एक घंटे की क्लास रहेगी, क्योंकि इसमें पांच प्रैक्टिस सेट मैं कराऊंगा और बहुत ही बेहतरीन तरीके से अच्छे अच्छे क्वेश्चंस में आपको मिलेंगे। रिवीजन इसमें आपका बहुत अच्छा हो जाता है, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा तो डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, टाइम वेस्टिंग नहीं करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है भारतीय इतिहास को लेकर के। किताबुल हिंद, किताबुल हिंद का लेखक अलबरूनी निम्नलिखित में से किसके साथ भारत आया था? यहाँ पे दो क्वेश्चन को दो क्वेश्चन रेडी होंगे आपके, तैयार होंगे। एक तो किताबुल हिंद का लेखक कौन है? किताबुल हिंद का लेखक अलबरूनी है। किसके साथ भारत आया था? तो ये आपका महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। अगर पूछ ले किस शताब्दी में आया था तो ये आपका ग्यारहवीं शताब्दी में आया था। ये भी बात ध्यान रखेंगे, कब आया था? ग्यारहवीं शताब्दी में भारत आया था। ठीक है, तीन क्वेश्चन तैयार हुए। किताबुल हिंद का लेखक कौन है? अलबरूनी। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। किस शताब्दी में आया था? तो ग्यारहवीं शताब्दी में भारत आया था। बाईस जनवरी सत्रह सौ साठ को लड़े गए वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व लैली ने किया था, जबकि ब्रिटिश सेना का नेतृत्व किसने किया था? ब्रिटिश सेना का नेतृत्व करने वाले आयरे कोटे। कौन? आयरे कोटे। निम्नलिखित में से किसने बंगाल में सरकार की द्वैध शासन प्रणाली समाप्त की? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। किसने? वॉरेन हेस्टिंग्स ने सरकार की द्वैध शासन प्रणाली समाप्त की। कहां? बंगाल में। किसने शक्तिशाली सैन्य बलों के एक समूह चहलगानी को समाप्त किया था? वो आपके बलबन थे। बलबन ने शक्तिशाली सैन्य बलों के एक समूह चहलगानी को समाप्त करने वाले आपके बलबन थे। चीनी यात्री फाहियान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय। कौन थे? चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, इनके शासनकाल में तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में भारत आया था। तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में भारतीय आया था। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा। सिक्स आपका रहेगा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है 19वीं शताब्दी के मध्य में कूका आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? कूका आंदोलन आपका पश्चिमी पंजाब से शुरू हुआ था। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना फरवरी 1919 में की थी। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना फरवरी 1919 में की थी। डैश भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय नेता राजा राममोहन राय थे। राजा राममोहन राय भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले पहले भारतीय पहले भारतीय नेता थे। वर्ष 1917 का डैश सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था चंपारण। ठीक है, वर्ष 1917 का चंपारण सत्याग्रह, कौन सा? चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। बात क्लियर हुई। महात्मा गांधी ने डैश अर्थव्यवस्था की वकालत की। महात्मा गांधी ने विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की वकालत की। किस विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था की वकालत किसने की? महात्मा गांधी ने की। निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश से सीमाएं साझा करता है? नेपाल। कौन करता है? नेपाल। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? वो आपका कौन सा है? बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा। क्वेश्चन कहता है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? सबसे छोटा राज्य गोवा। भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य कौन सा है? तो वो आपका पश्चिम बंगाल है। नेक्स्ट वन, कौन सी रेखा भारत से होकर गुजरती है? कर्क रेखा भारत से होकर के गुजरती है। जब एक्स वस्तु के एवजी की कीमत कम होती है तो एक्स की मांग क्या होती है? तो एक्स की मांग वहां पे बढ़ जाती है। इस्पाहन कर एक प्रकार का है, क्या है? इस्पाहन कर एक प्रकार का मुद्रा लेन देन कर है। क्या है? मुद्रा लेन देन कर है इस्पाहन कर। उत्पादन के तीन स्तंभ क्या हैं? उत्पादन के तीन स्तंभ हमारे भूमि, श्रम और पूंजी। उत्पादन के तीन स्तंभ हमारे भूमि, श्रम और पूंजी। अवमूल्यन का अर्थ क्या है? अवमूल्यन का अर्थ है अन्य देशों की मुद्रा की तुलना में घरेलू मुद्रा का मान कम कर देना, कम करना। Option C the right one over here. निम्नलिखित में से किस एक गैर योजना व्यय का सबसे महत्वपूर्ण मद कौन सा है? तो वो है आपका ब्याज का भुगतान। Option A the right one. Question number twenty one, Bharat में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक पद पर नियुक्ता, नियुक्ति का कार्यकाल होता है? ये आपका जो है छह वर्ष होता है। कितना होता है? छह वर्ष होता है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद सम्मिलित रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? ये आपकी लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। किसके प्रति? लोकसभा के प्रति। भारत सरकार के वित्तीय खातों से जुड़े भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का प्रतिवेदन किसे प्रस्तुत किया जाता है? राष्ट्रपति को प्रस्तुत किया जाता है। सरकारी बजट पेश करने की तारीख कौन तय करता है? सरकारी बजट तय करने की तारीख ये आपके राष्ट्रपति तय करते हैं। कौन? राष्ट्रपति तय करते हैं। संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती है कौन? लोकसभा। लोकसभा संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती है। सामान्य विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन, घर्षण संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों की डैश के कारण होती है, तो ये अनियमितताओं, दो पृष्ठों की अनियमितताओं के कारण होती है। ओके, राइट वन, घर्षण संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों की अनियमितताओं के कारण होता है घर्षण। ठीक है, जो गति करने में वस्तु का विरोध करता है और इसकी दिशा हमेशा वस्तु की गति के जो है गति की दिशा के विपरीत रहती है। गैसोलीन किस पदार्थ का दूसरा नाम भी है? तो गैसोलीन जो है आपका ये पेट्रोल, किसका? पेट्रोल का दूसरा नाम भी है। जंग से बचाव के लिए लोहे पर जस्ते की लेपन प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको यशदीकरण कहा जाता है। वह मीटर जो वाहन द्वारा तय की गई दूरी को मापता है उसे क्या कहते हैं? उसे जो है पथमापी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पथमापी कहा जाता है। Option B the right one. ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? ऊर्जा की एसआई इकाई आपकी जूल है। ऊर्जा की एसआई इकाई जूल है। निम्न विकल्पों में से एक सही विकल्प हमें छांटना है। सही विकल्प हमें छांटना है तो क्या हो जाएगा? जीवन क्षण भंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें। ठीक है, यही इसमें राइट है, जीवन क्षण भंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें। First one is the right one over here. Pulling वाचक शब्द छांटिए। पुल्लिंग वाचक शब्द हमारा कैमरा हो जाएगा, बाकी पायल है, प्लेट है, तलवार है, ये तो तीनों स्त्रीलिंग है। नीचे लोकोक्तियों और उनके अर्थ दिए गए हैं, इनमें गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का हमें क्या करना है? चयन करना है, जो इसमें से क्या है, जो गलत है। आगे नाथ न पीछे पगहा, बंदहीन होना, या तीन तेरह होना, संगठित होना। देखिए आगे नाथ न पीछे होना यानी कि बंधन ही, उस पर कोई बंधन नहीं है, ये तो इसमें सही है, हमें गलत बताना है। तीन तेरह होना, तीन तेरह का मतलब होता है किसी चीज का बिखर जाना, यहाँ पे है उसका उल्टा संगठित होना, यानी कि ये तो गलत हो गया। एक टकसाल के ढले हैं, सब एक जैसे हैं, ठीक है। आंख के अंधे गांठ के पूरे, मूर्ख लेकिन धनवान, ये भी बात सही है। यहाँ पे जो गलत है आपका वो है तीन तेरह होना, संगठित होना, जिसका मतलब ये भी होता है कि बिखर जाना।
सख्या गमन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा सखी प्लस आगमन। सख्या आगमन का मतलब सखी प्लस आगमन। पसीने से युक्त वाक्यांश के लिए एक शब्द हम क्या यूज करेंगे? स्वेदित यूज करेंगे। पसीने से युक्त यानी कि स्वेदित हो जाएगा। अगला है choose the appropriate alternative to fill in the blank. इसमें that hardly counts, right ones में क्या हो जाएगा? राइट वंस में आपका डज इट हो जाएगा। यहाँ पे क्या फिल करेंगे? Counts does it. Next question कहता है जो कि नरेशन का है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच का है। Rajesh said I bought a car yesterday. Rajesh ने कहा मैंने कल एक कार खरीदी। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? राजेश सेड that, अब ये फर्स्ट पर्सन है, राजेश के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? ही हो जाएगा, है ना। ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट है, पास्ट इंडेफिनिट है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है, तो किसमें चला जाएगा? पास्ट परफेक्ट टेंस में चला जाएगा। हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज होगा। He had a car, he had bought a car the yesterday को क्या लिखते हैं? द प्रीवियस डे या द बिफोर डे, है ना। तो द प्रीवियस डे हो जाएगा। Option D is the right one over here. Out of the four alternatives choose the word which is similar in meaning to the given word. जो कि चोक, जिस जो कि जो है सिमिलर है इसमें, है ना, तो वो क्या हो जाएगा? स्टिफल हो जाएगा। ठीक है, चोक का मतलब होता है एक तरीके से किसी का गला घोंट देना या जो है कि गांठ बांधना, इस तरीके से। ठीक है, तो इसका उल्टा हो जाएगा, सॉरी इसका जो सिमिलर वर्ड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? स्टिफल हो जाएगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन कहता है हमारा, एथलेटिक्स में भारत का परचम लहराने वाले प्रसिद्ध धावक मिल्खा सिंह का हाल ही में निधन हो गया है, उन्हें किस उपनाम से जाना जाता है? उनका जो उपनाम है वो फ्लाइंग सिख है। क्या है उपनाम, क्या है मिल्खा सिंह का? फ्लाइंग सिख। भारतीय मूल के किस पत्रकार ने मुस्लिम उइगरों और अन्य अल्पसंख्यक जातियों के लिए चीन के सामूहिक हिरासत शिविरों को उजागर कर पुलित्जर पुरस्कार जीता है? वो कौन है? मेघा राजगोपालन। कौन है? मेघा राजगोपालन। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2021 की थीम क्या है? विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2021 की थीम स्वस्थ कल के लिए आज का सुरक्षित भोजन। अगर आप स्वस्थ कल चाहते हैं तो आज आपको सुरक्षित भोजन करना होगा, ये थीम है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 किसने जीता है? तो ये आपके डेविड डियोप हैं। कौन? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार डेविड डियोप ने जीता है, 2021 का पुरस्कार है। कौन सी महिला खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक बनाने वाली पहली भारतीय एवं विश्व की चौथी बल्लेबाज बन गई हैं? वो कौन है? शेफाली वर्मा। कौन बन गई हैं? शेफाली वर्मा। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने भारतीय मूल के किस अमेरिकी नागरिक को अपना नया चेयरमैन सीईओ नियुक्त किया है? किसको नियुक्त किया है? सत्य नडेला को। किसको? सत्य नडेला को। ठीक है, केंद्र सरकार ने डीएपी और कुछ अन्य गैर यूरिया उर्वरकों की सब्सिडी के लिए कितने करोड़ रुपए की बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है? कितने करोड़? 14,775 करोड़ रुपए को जो है मंजूरी मिल गई है, बढ़ोतरी को मंजूरी मिल गई है। विश्वदाता सूचकांक 2021 वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक परोपकारी देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें भारत का 14वां स्थान है। कौन सा? भारत का 14वां स्थान आया है। रामानंद सागर द्वारा निर्मित टीवी सीरियल रामायण में सुमंत का किरदार निभाने वाले किस दिग्गज अभिनेता का हाल ही में निधन हुआ है? वो कौन है? चंद्रशेखर वैद्य हैं। कौन? Chandrashekhar Vaidya. Next one is NITI Aayog के सतत विकास लक्ष्य एसडीजी के लैंगिक समानता के मामले में कौन से राज्य ने भारत में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? वो राज्य आपका छत्तीसगढ़ है। कौन सा राज्य है? छत्तीसगढ़ राज्य है। My कंट्री माय लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो माय कंट्री माय लाइफ की पुस्तक के लेखक लालकृष्ण आडवाणी हैं। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो यह आपका अरुण जेटली के नाम पर रखा गया है। लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन है? लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर आपकी मीरा कुमार हैं। Option A the right one. Olympic पदक, सॉरी, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली महिला कौन थी? ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली महिला आपकी कर्णम मल्लेश्वरी। ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली महिला, पहली महिला आपकी कर्णम मल्लेश्वरी। डोगरी भाषा बोली जाती है। डोगरी जो भाषा है आपकी वह जम्मू और कश्मीर में बोली जाती है। Option B the right one. Bharat के द्वारा विकसित किया गया सबसे बड़ा उपग्रह प्रमोचक वाहन कौन सा है? तो वो है आपका G S L V M K second. Bharat के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं? तो भारत के मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं। मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वर्तमान टेन प्लस टू प्रणाली प्रतिस्थापित होगी किसमें? Five plus three plus three plus four प्रणाली से। किससे? Five plus three plus three plus four प्रणाली से। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार डैश के क्षेत्र में अद्वितीय कार्य करने के लिए दिए जाते हैं। किसके लिए? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है यह विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अद्वितीय कार्य करने के लिए दिए जाते हैं। बगदाद किस नदी के तट पर बसा है? बगदाद आपका टिगरिस यानी कि टाइग्रिस नदी के तट पर बसा हुआ है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, भारतीय इतिहास से रिलेटेड पांच क्वेश्चन होंगे। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से हमें भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है? नेचुरल हिस्ट्री। कौन सा ग्रंथ है? नेचुरल हिस्ट्री ग्रंथ से हमें भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है।
कौन महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित था? वो थे आपके जो है उतबी, फिरदौसी, अलबरूनी। ये तीनों ही जो है महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित थे। 20 जून 1756 को ब्लैक होल घटना निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में घटित हुई थी? सिराजुद्दौला के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? सिराजुद्दौला के शासनकाल में। सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब किया था? ये इन्होंने 12 मार्च 1930 को किया था। महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था? महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य, शिष्य जो था वो जमाली था। महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य जमाली था। कौन था? जमाली था। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय नेता poverty and un British rule in India के लेखक हैं? Poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? दादा भाई नौरोजी। कौन है? दादा भाई नौरोजी। वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत का आयोजन किया था? वी डी सावरकर ने। किसने किया था? वी डी सावरकर ने किया था। रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? यह भारतीय राष्ट्रीय फौज संगठन का एक अग्रदूत था। अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? लाल कुर्ती। क्या नाम था? लाल कुर्ती था। क्वेश्चन नंबर 10 कहता है, मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ किसकी मदद के लिए हुआ था? यह देवदासियों की मदद के लिए हुआ था। किसके लिए? देवदासियों की मदद के लिए मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ हुआ था। नेक्स्ट वन इज न्यूट्रॉन तारे पल्सर के सिकुड़ने से बना असीमित घनत्व का द्रव्ययुक्त पिंड जो किसी प्रकार के विकिरण को बाहर नहीं जाने देता क्या कहलाता है? यह ब्लैक होल कहलाता है। क्या कहलाता है? Black hole. बेंगुएला धारा किस महासागर की शीतल धारा है? यह आपकी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है। किसकी? जो है दक्षिण अटलांटिक महासागर की। ठीक है, option A is the right one over here. Mushroom चट्टान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? मशरूम चट्टान आपकी मरुस्थलीय स्थलाकृति से संबंधित है। गिर नेशनल पार्क किस राज्य में है? गिर नेशनल पार्क ये आपका गुजरात में है। कहाँ है? गुजरात में। कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो इसमें आपका जो सिपकीला है यह उत्तराखंड में स्थित नहीं है। सिपकीला दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है, है ना। ये कहाँ है? ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। कहाँ है ये? सॉरी <coughs> सॉरी सिपकीला दर्रा कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है।
Next one question sixty number question कहता है, निम्नलिखित में से किसे मानव विकास सूचकांक में शामिल किया जाता है? किसे किया जाता है? वास्तविक प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा और वयस्क साक्षरता, इन तीनों को ही मानव विकास सूचकांक में शामिल किया जाता है। भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण कौन करता है? भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण करने वाला का, करने वाला आपका आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। कौन है? आरबीआई है। निम्नलिखित में प्रत्यक्ष कर डायरेक्ट टैक्स कौन सा है? डायरेक्ट टैक्स इसमें आपका आयकर हो जाएगा। आयकर क्या है? एक डायरेक्ट टैक्स है। निम्नलिखित में से कौन सी आयकर की गणना के लिए कुल आय में से कटौती नहीं है? व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज, यह आयकर की गणना के लिए कुल आय में से कटौती नहीं है। Option D the right one. कौन सा बैंकों के राष्ट्रीयकरण का लक्ष्य नहीं है? बैंकिंग कारोबार का संकेंद्रण बैंकों के राष्ट्रीयकरण का लक्ष्य नहीं है। भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये जो अध्यक्ष थे आपके वो बलवंत राय मेहता थे। भारतीय संविधान में संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? संशोधन का प्रावधान आपका अनुच्छेद 368 में किया गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के 2/3 बहुमत के द्वारा। ऑप्शन बी, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब पारित किया गया था? संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को 26 नवंबर 1949 को पारित किया गया था। भारत की संसद द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम कब लागू किया गया? तो ये आपका वर्ष 1955 में लागू हुआ। क्लोरोफाइसी के सदस्यों को अक्सर डैश शैवाल कहते हैं। क्या कहते हैं? इनको हरा शैवाल कहा जाता है। उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण हैं? ये दोनों आपके गोलीय दर्पण के उदाहरण हैं। किसके? गोलीय दर्पण के उदाहरण हैं। वह परिवर-, वह परिवर्तन जिसमें एक या एक से अधिक नए पदार्थ बनते हैं क्या कहलाता है? वह आपका रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है? रासायनिक परिवर्तन। धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीटकर शीट में परिवर्तित किया जा सकता है, आघात वर्धनीयता कहलाता है। क्या कहलाता है? आघात। धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीटकर शीट में परिवर्तित किया जा सकता है, आघात वर्धनीयता कहलाता है। पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल का मुख्य घनी जो खनिज घटक है वो आपका मैग्नीशियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मैग्नीशियम। अपने को संकट में डालना अर्थ के लिए सही मुहावरा क्या होगा? तो इसके लिए सही मुहावरा हो जाएगा बिल्ली के गले में घंटी बांधना। क्या? अपने को संकट में डालना यानी कि बिल्ली के गले में घंटी बांधना। हल्दी घाटी के रचनाकार कौन हैं? हल्दी घाटी के रचनाकार आपके श्याम नारायण पांडेय हैं। निम्न में वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? शुद्ध शब्द आपका अध्ययन हो जाएगा। कृत्रिम निम्न में से किसका विलोम है? कृत्रिम जो आपका है यह प्राकृतिक का जो है विलोम हो जाएगा। प्राकृतिक जिसको ईश्वर ने बनाया है, कृत्रिम जिसको मानव ने बनाया है, इसलिए ये अपोजिट हो जाएगा। अनिल अनल का सही अर्थ देने वाला शब्द युग्म कौन सा है? वायु अग्नि। ठीक है, वायु का पर्यायवाची अनिल, अग्नि का पर्यायवाची अनल। ठीक है, आग पावक अनल, इस प्रकार से। और इजराइल में नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? जो पूर्व प्रधानमंत्री बेंजामिन नेत-, नेतन्याहू का स्थान लेंगे वो कौन है? वो आपके नाफ्ताली बेनेट। कौन? Naftali Bennett. Next one, French Open 2021 के पुरुष एकल का खिताब जीतने वाला खिलाड़ी कौन है जिसने 19वां ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है? वो है आपका नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच। फ्रेंच ओपन 2021 का महिला एकल खिताब किसने जीता? ये आपके बारबोरा क्रिजिकोवा। कौन है? बारबोरा क्रिजिकोवा ने फ्रेंच ओपन 2021 का महिला एकल खिताब जीता है। 54 नंबर क्वेश्चन इज, हाल ही में पोलैंड ओपन में किस भारतीय महिला पहलवान ने 53 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है? वो हैं आपके विनेश फोगाट। कौन है? विनेश फोगाट। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर अर्जुन पुरस्कार एवं पद्मश्री से सम्मानित एवं 1998 एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता का निधन हो गया है? किसका निधन हो गया है? डिंको सिंह सिंह का। किसका? डिंको सिंह का निधन हो गया है। क्वेश्चन नंबर 56 कहता है, इंग्लैंड के किस क्रिकेटर ने देश के लिए सर्वाधिक टेस्ट मैच, टेस्ट मैच खेलने का रिकॉर्ड बनाया है? तो वो है आपके जेम्स एंडरसन। कौन है? जेम्स एंडरसन ने देश के लिए सर्वाधिक टेस्ट मैच खेलने का रिकॉर्ड बनाया है। क्वेश्चन नंबर 57 कहता है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना, जिसके अंतर्गत कृषि उपभोक्ताओं को प्रत्येक महीने एक हजार रुपए अनुदान देने का प्रावधान है, के रूप को के प्रारूप को मंजूरी दे दी है राजस्थान राज्य सरकार ने। हाल ही में गूगल पर 26.8 करोड़ डॉलर लगभग 1950 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। यह जुर्माना किस देश के प्रतिस्पर्धा रोधी प्राधिकरण ने लगाया है? तो वो है आपका फ्रांस। कौन सा देश है? फ्रांस देश है। आ, किस देश को संयुक्त सॉरी किस देश को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी कि United Nations Economic and Social Council के लिए वर्ष 2022-24 की अवधि के लिए चुना गया है? भारत।
अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा किस ग्रह पर वर्ष 2028 से 30, 2028 से 2030 के मध्य दो अभियान भेजेगा? शुक्र ग्रह। ठीक है, किस ग्रह पर? शुक्र ग्रह पर। सामान्य जागरूकता से गुलामगिरी नामक पुस्तक इनमें से किसने लिखी है? गुलामगिरी जो पुस्तक है वो लिखने वाले ज्योतिबा राव फूले हैं। कौन है? ज्योतिबा राव फूले। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ? ये आपका स्वीडिश सेंट्रल बैंक। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार स्वीडिश सेंट्रल बैंक के द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ था। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? ये आपका वर्ष 1945 में बना। भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य वर्ष 1945 में बना। 64 number question is, Shanghai corporation संगठन में कौन-कौन देश शामिल हैं? तो इसमें आपके चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। नेपाल के पड़ोसी भारतीय राज्यों का जोड़ा कौन सा है इसमें? वो आपका सिक्किम और बिहार। कौन हो जाएगा? सिक्किम और बिहार। विश्व के किस क्षेत्र को आप बुशमैन से संबद्ध करेंगे? वो है आपका कालाहारी। किस क्षेत्र को? कालाहारी क्षेत्र को। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यह वर्ष 1960 में हुई थी। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। भारतीय संसद का कौन सा सदन निम्न सदन कहलाता है? लोकसभा सदन निम्न सदन कहलाता है। लोकसभा सदन निम्न सदन कहलाता है। किस भारतीय राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है? पंजाब को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। एक बात और याद रखिएगा, जो पंजाब शब्द है हमारा, ये फारसी शब्द है। कौन सा शब्द है? जो पंजाब शब्द है ये आपका फारसी शब्द है, जिसका अर्थ है पांच नदियों का क्षेत्र। वो पांच नदियां कौन-कौन सी हैं? पांच नदियां आपकी पहली नदी ब्यास है, फिर आपकी सतलज हो जाएगी, उसके बाद रावी है, चेनाब है और झेलम नदी है। ठीक है, तो पांच नदियों की भूमि पंजाब। पांच नदियां कौन-कौन सी हैं? व्यास, सतलज, रावी, चेनाब और झेलम। पंजाब आपका फारसी शब्द है, जिसका मतलब होता है पांच नदियों का क्षेत्र। नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज भारतीय इतिहास से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन है। ये अगला नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट है ये, और ये आपका तीसरा प्रैक्टिस सेट होगा, देखिएगा। चलिए आप रिवीजन करते चलिए। निम्नलिखित में से किस अभिलेख में अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख प्राप्त होता है? अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख आपका मास्की, गुर्जरा, नेटटूरा, उडेगोलम, इन अभिलेखों से प्राप्त होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका राइट हो जाएगा। इनके अतिरिक्त अशोक के नाम का उल्लेख रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में भी मिलता है, ये भी बात आप ध्यान रख लेंगे। नेक्स्ट वन इज 1178 ईस्वी में किस शासक ने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था? वो थे आपके भीम द्वितीय। बेसिन की संधि 1802 ईस्वी के द्वारा निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों की संरक्षता स्वीकार की थी? किसने? बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों की संरक्षता स्वीकार की थी। प्रशासनिक सुधार पर विचार के लिए साइमन कमीशन भारत कब आया था? यह आपका वर्ष 1928 में भारत आया था, वर्ष 1928 में। मनसबदारी प्रणाली निम्न में से किसने आरंभ की थी? ये आपके अकबर थे। कौन थे? मनसबदारी प्रणाली मुगल सम्राट अकबर द्वारा आरंभ की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के समय उत्तर प्रदेश के किस जिले में समांतर सरकार की स्थापना की गई थी? बलिया जिले के। वर्ष 1917 में चंपारण सत्याग्रह किस राज्य में प्रारंभ किया गया था? बिहार राज्य में। किस राज्य में? बिहार राज्य में। अंग्रेजों से आजाद अंग्रेजों से आजादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ कि वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों, विशेष रूप से कपड़े का उपयोग करेंगे, को डैश आंदोलन कहा जाता है। इस आंदोलन को स्वदेशी आंदोलन कहा जाता है। व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत कब हुई? व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत वर्ष 1940 में हुई। एक अखिल इस्लामी आंदोलन तहरीक ए रेशमी रुमाल किस आंदोलन से शुरू हुआ था? ये आपका देवबंद आंदोलन से शुरू हुआ था। किस आंदोलन से? देवबंद आंदोलन से। सुपर फास्ट रिवीजन के लिए आपको Smarter EveryDay से अभी जुड़ना चाहिए। अपने दोस्तों तक जहां जहां हो सके शेयर कीजिएगा वीडियो को। सुपर फास्ट रिवीजन के लिए आप टिल योर एग्जाम, अपने एग्जाम तक सारी वीडियोज देखते रहिए, कंप्लीट आप बहुत बेहतर कर पाएंगे। डैश गैस डैश गैस पृथ्वी से दीर्घ तरंग अवरक्त विकिरण अवशोषित करती है और पुनः पृथ्वी की ओर उत्सर्जित करती है। ग्रीन हाउस गैस कौन सी गैस है वो? वो आपकी ग्रीन हाउस गैस पृथ्वी से दीर्घ तरंग यानी कि अवरक्त विकिरण अवशोषित करती है और पुनः पृथ्वी की ओर उत्सर्जित कर देती है। ठीक है, जैसे कि आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, आपका सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, ये ग्रीन हाउस गैसें हैं। CO2, SO2 एक ऐसी गैसें हैं, ग्रीन हाउस गैसें हैं। निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की दूसरी सर्वाधिक लवणीय झील है? वो है आपकी मृत सागर। कौन सी? मृत सागर विश्व की दूसरी सर्वाधिक लवणीय झील है। यह सागर जॉर्डन में स्थित है। कहाँ? जॉर्डन में। यह सागर जो है आपका वो जॉर्डन में स्थित है।
ठीक है, 9 डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसे पृथक करता है? 9 डिग्री चैनल लक्षद्वीप और मिनिकॉय को पृथक करता है। किसको? लक्षद्वीप और मिनिकॉय को। किस दिन पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है? 3 जनवरी को। कब? 3 जनवरी को पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर होती है, जिसे उपसौर कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? जिसे उपसौर कहा जाता है। ठीक है, अच्छा अगर अधिकतम पूछ ले, क्या पूछ ले? निकटतम की जगह अधिकतम पूछ ले तो 4 जुलाई, क्या लिखेंगे आप? 4 जुलाई को पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है और तब हम इसे अपसौर कहते हैं। ठीक है, 3 जनवरी को निकटतम रहती है तो इसे उपसौर कहा जाता है। 4 जुलाई को सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है जिसे हम लोग अपसौर कहते हैं। बात क्लियर हुई, आगे बढ़ते हैं। 15 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? वो नदी है आपकी नर्मदा नदी, भ्रंश घाटी से होकर के बहती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण वर्ष उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब प्रारंभ हुई? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जनवरी 2016 में प्रारंभ हुई थी। मांग वक्र कब अंतरित नहीं होता? यह आपका जब विज्ञापन व्यय में कोई बदलाव होता है, मांग वक्र कब तो है तब जो है अंतरित नहीं होता। 19 नंबर क्वेश्चन कहता है, बैंक ऋण के प्रयोजन के लिए अल्पकालिक फसल किसे मानी जाती है? जो फसल एक वर्ष या उससे कम के लिए उगाई जाती है अल्पकालिक फसल मानी जाती है। जिससे बाजार संरचना में केवल डैश विक्रेता होता है उसे एकाधिकार कहते हैं। एक विक्रेता होता है उसे एकाधिकार कहते हैं। भारतीय संविधान से संबंधित क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है, कार्यवाही संचालन हेतु लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? ये आपका एक बटे दस भाग होता है। कितना होता है? एक बटे दस भाग होता है। किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान करने की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई? ये आपकी इकसठवें, कौन से? इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, इकसठवें संशोधन अधिनियम के द्वारा जो है संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी द्वारा चुनाव में मतदान की आयु सीमा 21 वर्ष से घटाकर के 18 वर्ष कर दी गई। ठीक है, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? यह आपका संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। कोई व्यक्ति भारत के राष्ट्रपति के पद पर कितनी बार चुना जा सकता है? यह आपका, इसकी कोई सीमा नहीं है, इसकी कोई सीमा नहीं है। यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेंगे? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र भारत के उपराष्ट्रपति को संबोधित करेंगे।
बहुकोशिका जीव डैश द्वारा वृद्धि करते हैं। बहुकोशिका जीव कोशिका विभाजन द्वारा वृद्धि करते हैं। कॉफी पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? कॉफी पौधे के बीज से प्राप्त होती है। जो कॉफी होती है वो बीज से बनती है। एक एथलीट को निम्न निम्नलिखित में से किससे जल्दी एवं अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो जो एक एथलीट होता है उसे कार्बोहाइड्रेट से जल्दी एवं अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। मानव शरीर में यूरिया का संश्लेषण कहाँ होता है? मानव शरीर में यूरिया का संश्लेषण यकृत में होता है। ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी किस रोग हेतु लाभदायक है? ये आपकी कॉलरा यानी कि हैजा रोग के लिए लाभदायक है। कौन सी? Oral rehydration therapy. चलिए सामान्य हिंदी की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन कहता है प्राक प्लस मुख किसका संधि विच्छेद है? प्राक प्लस मुख आपका जो है ये प्रांगमुख का संधि विच्छेद है। ठीक है, पुल्लिंग शब्द कौन सा है इसमें? पुल्लिंग शब्द आपका रहेगा नेत्र। ठीक है, बाकी दया, आपके अंदर दया होनी चाहिए, ये तो स्त्रीलिंग है। प्रार्थना करनी चाहिए, ये स्त्रीलिंग है। वायु बहती है, स्त्रीलिंग है। नेत्र खोलिए या आप आपका नेत्र करके है ना शब्द बोलते हैं, तो ये आपका पुल्लिंग शब्द हो जाएगा। ठीक ठाक न्याय हो जाना अर्थ के लिए सही लोकोक्ति क्या होगी? इसके लिए सही लोकोक्ति दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। कहते नहीं कि हम दूध का दूध पानी का पानी कर देंगे। कृशानु का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा नहीं है? अतुल जो है यह कृशानु का पर्यायवाची शब्द नहीं है। प्रेम सागर किसकी रचना है? प्रेम सागर जो है वह लल्लू लाल जी की रचना है। प्रेम सागर लल्लू लाल जी की रचना है। क्वेश्चन कहता है इसमें आपका जो है अपोजिट ढूंढना है स्कैरसिटी का। स्कैरसिटी का अपोजिट होता है आपका प्लेंटी, यानी कि प्लेंटी मतलब कोई चीज बहुत अधिक मात्रा में, जैसे प्लेंटी ऑफ वाटर यानी कि बहुत अधिक पानी। Change the narration, the teacher said be quiet boys, अध्यापक ने कहा बी क्वाइट बॉयज, लड़कों चुप हो जाओ। ये बनेगा the teacher urged the boys to be quiet, option C the right one over here. Rule नियम समझाने के लिए टाइम नहीं है अभी हम आपके पास। राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए भारत ने विश्व बैंक के साथ कितने ऋण के लिए समझौता किया है? 200 मिलियन डॉलर। कितने? 200 मिलियन डॉलर। मुंबई क्रिकेट संघ एमसीए ने घरेलू सत्र 2021-22 के लिए मुंबई टीम के मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो वो है आपके अमोल मजूमदार। कौन है? अमोल मजूमदार। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एनएचआरसी के नए अध्यक्ष के रूप में सुप्रीम कोर्ट के किस रिटायर्ड जज ने पदभार संभाल लिया है? वो है आपके अरुण कुमार मिश्रा ने पदभार संभाल लिया है।
किस राज्य ने अंकुर नामक योजना का शुभारंभ किया है जिसके अंतर्गत नागरिकों को मानसून के दौरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा? मध्य प्रदेश। कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश राज्य है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में लड़कियों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो इन्होंने 33% आरक्षण की घोषणा की है। 31 मई 2021 को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया। इसके लिए क्या थीम रखी गई? इसके लिए थीम तंबाकू छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध होना, तंबाकू छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध होना, ये उसकी थीम थी। कोविड नाइन्टीन महामारी में अपने माता-पिता को खोने वाले बच्चों के कल्याण हेतु मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना की घोषणा किस राज्य ने की है? वो राज्य आपका असम है। हाल ही में अनातोले कोलिनेट माकोसो को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? वो है आपके कांगो। कौन कौन से देश के? कांगो देश के। सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में स्पेन के सर्वोच्च पुरस्कार प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियस अवार्ड से किस भारतीय को नवाजा गया है? वो भारतीय हैं आपके अमर्त्य सेन। ऊर्जा अनुसंधान के क्षेत्र में नोबेल माने जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? वो है आपके professor C N R Rao, professor C N R Rao. Next question देखिएगा, गणगौर किस राज्य का लोक नृत्य है? गणगौर जो है यह आपका राजस्थान राज्य का लोक नृत्य है। एक सेकंड, क्वेश्चन नंबर 62 कहता है आदम का पुल या एडम्स ब्रिज, आदम का पुल या एडम्स ब्रिज स्थित है, यह आपका कहाँ स्थित है? भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। काजीरंगा वन्य जीव अभयारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? काजीरंगा वन्य जीव अभयारण्य आपका ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। Option C the right one. Corona विषाणु है, कोरोना जो विषाणु है यह द्विरज्जुकी आरएनए विषाणु है। नई मुद्रा करेंसी 2000 के नोट के पृष्ठ भाग पर कौन सा चित्र अंकित है? तो उनके पृष्ठ भाग पर जो चित्र बना है वो मंगलयान का बना है। किसका? मंगलयान का। किस क्षेत्र में बुकर पुरस्कार दिया जाता है? बुकर पुरस्कार आपका कथा साहित्य फिक्शन राइटिंग में दिया जाता है। अ, ओमन की राजधानी कहाँ है? ओमन की राजधानी मस्कट में है। प्रसिद्ध पुस्तक poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? इसके लेखक दादा भाई नौरोजी हैं, अभी पीछे ही पढ़ा था। हिंदी फीचर फिल्म पद्मावत किस लेखक की रचना पर आधारित है? तो यह आपकी मलिक मोहम्मद जायसी की जो है रचना पर आधारित है। अ, डैश को भारत में हरित क्रांति का जनक, भारत में बात किसकी हो रही? भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। अलग अलग जगह अलग अलग नाम है। अ, गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए, जबकि सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसने जारी किए? तो सर्वाधिक, एक सेकंड प्लीज, सर्वाधिक सिक्के बाद सर्वाधिक शुद्ध सिक्के के सोने जारी करने की बात हो रही है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा, कुषाण शासकों ने। निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी बनाया था? वो थे आपके इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी बनाया था। भारत में सहायक संधि का प्रयोग वेलेजली से पूर्व डुप्ले ने किया था। वेलेजली की सहायक संधि स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय राज्य कौन सा था? वो था हमारा हैदराबाद। गांधी जी की दांडी यात्रा निम्न से किसका उदाहरण है? गांधी जी की दांडी यात्रा सविनय अवज्ञा आंदोलन का उदाहरण है। वर्ष 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग का संयुक्त अधिवेशन कहां पर हुआ था? यह आपका लखनऊ में हुआ था। कहां हुआ था? लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है भारतीय उपद्रव का पिता किन्हें कहा जाता है? भारतीय उपद्रव का पिता बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। वर्ष 1930 में डैश की गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए। अब्दुल गफ्फार खान की गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए। बात 1930 की है। वर्ष 1906 में हुए सोनग्राम संग्राम सोंगराम संगमा के विद्रोह का कारण क्या था? इसके विद्रोह का कारण असम में आदिवासी समूहों द्वारा किया गया औपनिवेशिक वन कानूनों का विरोध था। काकोरी षड्यंत्र केस किस वर्ष हुआ था? यह आपका वर्ष 1925 में हुआ था काकोरी षड्यंत्र। वर्ष 1917 में महात्मा गांधी ने डैश के खेड़ा जिले के किसानों की मदद के लिए सत्याग्रह का आयोजन किया था। गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों के मदद के लिए सत्याग्रह सत्याग्रह का आयोजन किया था। हमारे सौरमंडल की आकाशगंगा, जिसे मंदाकिनी अथवा दुग्ध मेखला भी कहते हैं, का आकार कैसा है? इसका आकार सर्पिलाकार है। कैसा है? सर्पिलाकार है। निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है? इसमें आपका ब्राजील धारा, दक्षिण अटलांटिक महासागर, ये तो सुमेलित है, ये तो बात आपकी सही है। इसमें कनीरा धा, कनारी धारा उत्तरी प्रशांत महासागर, ये गलत है। गल्फ स्ट्रीम उत्तरी अटलांटिक महासागर, ये भी सही है। अगुलहास, ये भी सही है। यानी कि ऑप्शन बी इसमें जो है वो आपका राइट हो जाएगा, सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? वो आपका मणिपुर जो है वो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है। हिमालयी पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? हिमालयी पर्वत श्रृंखला आपका वलित पर्वत का उदाहरण है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है? ये आपकी 180 डिग्री देशांतर है। भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था का विकास होता है वैसे वैसे जीडीपी में तृतीय क्षेत्र का अंश बढ़ता है। कीमत स्वीकार स्वीकारक फर्म की औसत संप्राप्ति बाजार कीमत डैश होती है, ये कीमत के बराबर होती है। कीमत स्वीकारक फर्म की औसत संप्राप्ति बाजार कीमत के बराबर होती है। Option B the right one. निम्नलिखित में कौन लॉरेंस वक्र द्वारा मापा जाता है? तो इसमें आपका आय की विषमता जो है यह लॉरेंस वक्र द्वारा मापा जाता है।
यदि पूर्ण प्रतिस्पर्धा फर्म की लागत शून्य हो अथवा केवल स्थिर लागत हो तो संतुलन में पूर्ति की मात्रा को उस बिंदु द्वारा दर्शाया जाता है जिस पर औसत संप्राप्ति शून्य होती है। पूर्ण प्रतिस्पर्धा, यदि पूर्ण प्रतिस्पर्धा फर्म की लागत शून्य हो, ठीक है, option A is the right one over here. Dash परिवर्ती आगत तथा निर्गत से संबंधित है। ऐसी स्थिति में जब अन्य सभी आगतों को स्थिर रखा जाए, कुल उत्पाद क्या आएगा यहाँ पे? कुल उत्पाद परिवर्ती आगत तथा निर्गत से संबंधित है, ठीक है, कुल उत्पाद परिवर्ती आगत तथा निर्गत से संबंधित है। Option A is the right one over here. भारतीय संविधान, संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित निम्न शब्दों का सही क्रम क्या है? तो निम्न शब्दों का जो सही क्रम होगा उसमें आपका क्या आएगा? पहले आपका सार्वभौमिक आ जाएगा, ठीक है, और उसके बाद आपका समाजवादी आएगा, फिर आपका धर्मनिरपेक्ष आएगा और फिर लास्ट में प्रजातांत्रिक आएगा, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन ए यानी कि तीन एक चार दो ये आपका इसमें सही क्रम हो जाएगा। भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो यह आपकी ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। किस, कहां से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। आगे बढ़िएगा, ट्वेंटी थ्री नंबर, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे सर्वोच्च न्यायालय में उठा सकता है? अनुच्छेद जो है थर्टी टू, अनुच्छेद थर्टी टू। भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहां पर हुआ है? भारत, भारत के संविधान में जो संघीय शब्द है इसका प्रयोग संविधान में कहीं भी नहीं हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कहता है भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन कब किया गया था? भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन आपका वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में, सॉरी सॉरी लिखा क्या है, उन्नीस सौ छप्पन लिखा हुआ है। सामान्य विज्ञान देखिए, वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता क्या कहलाता है? वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता वो आपका भौतिक परिवर्तन कहलाता है। मानव हृदय का दाहिना भाग अशुद्ध रक्त प्राप्त करता है। मानव हृदय का दाहिना भाग अशुद्ध रक्त प्राप्त करता है। द्रव चालित लिफ्ट किस सिद्धांत पर कार्य करती है? द्रव चालित लिफ्ट जो है वह आपकी पास्कल के सिद्धांत पर काम करती है। कौन सा कठोर जल में अधिक मात्रा में मौजूद रहता है? कैल्शियम और मैग्नीशियम कठोर जल में अधिक मात्रा में मौजूद, मौजूद रहते हैं। पेनिसिलिन निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है? पेनिसिलिन आपका कवक से प्राप्त किया जाता है। पेनिसिलिन आपका कवक से प्राप्त किया जाता है। दिए गए विकल्पों में से हर्ष शब्द के विपरीत अर्थक शब्द का चयन कीजिए। हर्ष का उल्टा ढूंढना है, हर्ष का उल्टा विषाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
विपरीतार्थक यानी कि विलोम ढूंढना है। जीतने की इच्छा, जीतने की इच्छा को एक शब्द में क्या कहेंगे? जिगीषा। क्या कहेंगे? जिगीषा। पुल्लिंग स्त्रीलिंग का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? देव का देवी, मामा का मामी, गधा का गधी, कांत का कांति नहीं होता है। ये ऑप्शन इसमें ऑप्शन सही नहीं है। वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द सही है? तो वर्तनी की दृष्टि से हम लोग स्वातंत्र्य, ये ऑप्शन इसमें सही है। Option B the right one over here. Question number forty कहता है बीजक किसकी रचनाओं का संग्रह है? बीजक आपका कबीर की रचनाओं का संग्रह है। बीजक जो है वो आपका कबीर की रचनाओं का संग्रह है। भारतीय बैडमिंटन संघ बीएआई के किस अध्यक्ष को बैडमिंटन विश्व महासंघ बीडब्ल्यूएफ परिषद में चुना गया? वो थे आपके हेमंत बिस्वा शर्मा। कौन? हेमंत बिस्वा शर्मा। राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक में राष्ट्रीय लोक दल आरएलडी के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में सर्वसम्मति से किसे पार्टी का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो वो है जयंत चौधरी। किसको पार्टी का नया अध्यक्ष चुना गया है? जयंत चौधरी को पार्टी का नया अध्यक्ष चुना गया है। हॉकी की वैश्विक संस्था अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इनको नरेंद्र बत्रा को। भारतीय मूल की किस महिला को व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? नीरा टंडन को व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है। हाल ही में राजस्थान के कौन से पूर्व पूर्व मुख्यमंत्री जिन्होंने प्रदेश में पूरी तरह शराबबंदी लागू की थी का कोरोना के कारण निधन हो गया? उनका जो है जगन्नाथ पहाड़िया का कोरोना के कारण निधन हो गया। पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मोईद यूसुफ को पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है मोईद यूसुफ को। कौन है मोईद यूसुफ? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में चक्रवात से प्रभावित इलाकों में राहत और पुनर्वास के लिए एक हजार करोड़ की वित्तीय सहायता की घोषणा की है। इस चक्रवात का नाम क्या है? वह चक्रवात आपका ताउते है। कौन सा चक्रवात है? ताउते चक्रवात। क्वेश्चन नंबर 58 कहता है हाल ही में केरल के मुख्यमंत्री पद की लगातार दूसरी बार शपथ लेने वाले मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? पिनरई विजयन। कौन? पिनरई विजयन। पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय कल्याण योजना के अंतर्गत खेल मंत्रालय ने पूर्व एशियाई स्वर्ण पदक विजेता जोसेफ जेम्स के लिए कितने रुपए की सहायता राशि की घोषणा की है? तो इन्होंने दो लाख पचास हजार रुपए की घोषणा की है, ढाई लाख की। ठीक है। जुरोंग रोवर सात माह की अंतरिक्ष यात्रा करने के बाद मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक लैंड कर गया है। मंगल पर सफलतापूर्वक रोवर भेजने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा है? वह चीन है। कौन सा है? चीन है। ठीक है। देखिए पराक्रम दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है? पराक्रम दिवस आपका सुभाष चंद्र बोस की स्मृति में मनाया जाता है।
संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के अनुसार किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है? 21 सितंबर को। किस तिथि को? 21 सितंबर को। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है? यह आपका द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वह खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है। स्पेल ऑफ द टाइगर पुस्तक किस किसने लिखी है? तो स्पेल ऑफ द टाइगर पुस्तक जो है लिखने वाले आपके एस माउंट गोमरी है। फ्री थ्रो का संबंध किस खेल से है? फ्री थ्रो का संबंध आपका बास्केटबॉल से है। फ्री थ्रो का संबंध बास्केटबॉल से है। निम्नलिखित में से लीबिया, घाना और केन्या की राजधानियों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो इनका त्रिपोली, आकरा और नैरोबी। किसका मिलान सही नहीं है? इसमें आपका उत्तर कोरिया, सियोल, ये मिलान आपका सही नहीं है, बाकी ये तीनों आपके सही हैं। नेक्स्ट वन इज मोढेरा में एक प्रसिद्ध डैश है। मोढेरा में एक प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है। मोढेरा में एक प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है। Option C the right one. और जीएसटी किस प्रकार का कर है? जीएसटी आपका अप्रत्यक्ष कर है। किस देश ने सबसे अधिक बार फीफा यानी कि फुटबॉल विश्व कप में जीत हासिल की है? ब्राजील ने जीत हासिल की है। किसने? ब्राजील ने। नेक्स्ट वन क्वेश्चन इज, देखिए निम्नलिखित में से किसके शासन काल में चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था? तो यहाँ पे आपके इल्तुतमिश, ठीक है, किसके नेतृत्व में जो है कि इल्तुतमिश, चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने जो है इल्तुतमिश शासनकाल में, किस शासनकाल में? इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। बात क्लियर। चंगेज खां मध्य एशिया के मंगोलों का नेता था और उसने भारत पर 1221 ईस्वी, कब? 1221 ईस्वी में इल्तुतमिश के समय आक्रमण किया था। ठीक है, शासनकाल किसका था? इल्तुतमिश का था। Option A the right one, sorry C. British East India Company की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है, बक्सर का युद्ध माना जाता है। क्या? बक्सर का युद्ध। वर्ष 1942 में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय सेना का प्रथम सेनापति कौन था? प्रथम सेनापति मोहन सिंह। पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की ओर से कौन मुस्लिम सेनापति मारा गया? तो वो आपका इब्राहिम खां गार्दी था, जो मुस्लिम सेनापति था, मारा गया। वुड का डिस्पैच निम्न में से किससे संबंधित था? वुड का डिस्पैच आपका शिक्षा से संबंधित था। वुड का डिस्पैच, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया? असहयोग आंदोलन आपका फरवरी 1922 में वापस ले लिया गया। ठीक है, 12 फरवरी 1922 को। कब की बात है? 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया। ठीक है, इसका कारण 5 जनवरी 1922 को गोरखपुर के चौरी चौरा नामक स्थान पर घटी हिंसात्मक घटना थी, तब ये वापस लिया गया था। अगला क्वेश्चन कहता है, देखिएगा कौन सा विकल्प सही क्रम दर्शाता है जिसमें भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ये घटनाएं हुई? तो इसमें आपका ये आएगा पहले नंबर पे, फिर आपका आएगा ये दूसरे नंबर पे आएगा, ये तीसरे नंबर पे, और फिर फर्स्ट वाला लास्ट में। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है, देखिएगा थोड़ा इसको जूम आउट करते हैं। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसने दिया था? ये नारा देने वाले आपके बाल गंगाधर तिलक थे। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में की गई थी। बेगम हजरत महल ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह भड़काने में निम्नलिखित में से किस नगर से सक्रिय भाग लिया? यह था आपका लखनऊ। अत्यधिक प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात टॉर्नेडो कहाँ उठते हैं? ये आपके कैरेबियन सागर में उठते हैं। कहाँ उठते हैं? कैरेबियन सागर में। विश्व का तीसरा एवं भारत का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर निम्नलिखित में से कौन सा है? वो है आपका कंचनजंगा। क्या कौन सा है? कंचनजंगा है। ठीक है, विश्व का तीसरा, भारत का दूसरा सबसे ऊंचा शिखर कंचनजंगा है। ठीक है, भारत की सर्वोच्च चोटी केटू गॉडविन ऑस्टिन है। ये जो है ये भारत की क्या, ये भारत की सर्वोच्च चोटी है। ठीक है, कौन? केटू गॉडविन ऑस्टिन। ठीक है, चलिए कहाँ स्थित है? काराकोरम श्रेणी में स्थित है। ठीक है, माउंट एवरेस्ट विश्व का सर्वोच्च शिखर है। माउंट एवरेस्ट विश्व का सर्वोच्च शिखर है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है मौसमी घटनाएं वायुमंडल की किस परत में घटित होती हैं? मौसमी घटनाएं वायुमंडल की क्षोभ मंडल परत में घटित होती हैं। रेगिस्तान क्षेत्र में मशरूम चट्टान का निर्माण किसका उदाहरण है? यह आपका अपरदन का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? अपरदन का। वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में गोवा, दमन और दीव के पुर्तगाली उपनिवेशों को मुक्त कराने के लिए भारत सरकार ने डैश नामक योजना को अपनाया। कौन सी योजना को अपनाया और उन नगरों को भारत में शामिल कर लिया? ऑपरेशन विजय नामक योजना को अपनाया। किस योजना को? ऑपरेशन विजय नामक योजना को अपनाया और उन नगरों को भारत में शामिल कर लिया। भारतीय अर्थव्यवस्था नंबर एक क्वेश्चन, सॉरी देखिएगा, now right one, देखिएगा अब सही है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना आधारित थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। विश्व बैंक, जिसे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण तथा विकास बैंक भी कहते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में स्थित है। कहाँ? Washington DC. Bharat में सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार किसके पास है? यह भारत सरकार के पास है। किसके पास है? भारत सरकार के पास है। अल्पकालीन सीमांत लागत वक्र अल्पकालीन औसत लागत वक्र को डैश में अल्पकालीन औसत लागत के न्यूनतम बिंदु पर काटता है। नीचे में, कहाँ? नीचे में।
क्वेश्चन को ठीक से पढ़िएगा। क्वेश्चन कहता है अल्पकालीन सीमांत लागत वक्र अल्पकालीन औसत लागत वक्र को नीचे में अल्पकालीन औसत लागत के न्यूनतम बिंदु पर काटता है। डैश उसी जाति के व्यष्टियों की वह संख्या है जो दी गई समय अवधि के दौरान आवास में कहीं और से आए हैं। आप्रवासन हो जाएगा। क्या? आप्रवासन उसी जाति के व्यष्टियों की वह संख्या संख्या है जो दी गई समय अवधि के दौरान आवास में कहीं और से आए हैं। अर्थात आप्रवासन समय विशेष में किसी जाति या व्यक्तियों के स्थानांतरण से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा, संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा? अनुच्छेद 350 का, अनुच्छेद 350 का। कमजोर वर्गों के लिए भारतीय संविधान में आरक्षण का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? वह आपका अनुच्छेद 16। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 हो सकती है। कितनी? 250 हो सकती है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 24, राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत यह अधिकार प्राप्त है कि वह वित्तीय आपातकाल लागू कर दे? अनुच्छेद 360 के तहत। सरकार के कार्यपालिका अंग से अभिप्राय है, क्या अभिप्राय है? लोगों का समूह जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदायी है। ठीक है, option A is the right one. सामान्य विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं हमारे सामने। ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? इस प्रक्रिया को उत्सादन कहते हैं। हरित गृह प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट मुख्यतः किसके कारण होता है? यह आपका कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होता है। किसके कारण? कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होता है। कांच में से गुजरने पर प्रकाश के किस रंग की चाल सबसे कम होती है? तो वह आपकी बैंगनी। कांच में से गुजरने पर प्रकाश जो है बैंगनी रंग की चाल जो है किस रंग की? तो बैंगनी रंग की चाल सबसे कम होती है। स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? स्कर्वी रोग आपका विटामिन सी की कमी के कारण होता है। भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक कौन सा था? यह आपका मिथाइल आइसोसाइनाइड था। कौन? मिथाइल आइसोसाइनाइड था। हिंदी साहित्य के इतिहास में प्रसिद्ध कबीरदास, सूरदास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद, हरिवंश राय बच्चन आदि किस प्रदेश से हैं? ये आपके जो है वह उत्तर प्रदेश से हैं। कहाँ से हैं? उत्तर प्रदेश से हैं। Option C the right one over here. Question number 37 कहता है भंवरा का सही पर्यायवाची शब्द क्या है? भंवरा का सही पर्यायवाची शब्द भ्रमर हो जाएगा। आदि से लेकर अनंत तक के लिए एक शब्द क्या होगा? आदि से लेकर अनंत तक के लिए आ, इसके लिए आद्योपांत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आद्योपांत हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कहता है, नाक रगड़ना का क्या अर्थ है? नाक रगड़ने का अगर अर्थ होता है किसी से बहुत ज़्यादा अनुनय विनय करना, दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। वाक्य में त्रुटिपूर्ण भाग का चयन कीजिए, यदि कोई त्रुटि ना हो तो डी भाग का चयन कीजिए। इसमें देखिए, इसमें हमारा क्या हो जाएगा, कोई त्रुटि नहीं है, option C the right one. आगे बढ़ते हैं, शामी की देखिए, हाल ही में दक्षिण अरब सागर में पैसेस एक्सरसाइज पैसेक्स का आयोजन भारत के साथ किस देश की नौसेना ने किया है? तो ये आपको इंडोनेशिया ने किया है। किसने किया है? इंडोनेशिया ने किया है। वर्ष 2021 का विश्व खाद्य पुरस्कार भारतीय मूल की किस वैश्विक पोषण विशेषज्ञ को मिला है? तो यह डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेड को मिला है। हाल ही में किसे नेपाल के प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त किया गया है? तो वो कौन है? वो है केपी शर्मा ओली को भारत, सॉरी, केपी शर्मा ओली को नेपाल के प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया गया है। भारतीय महिला क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच के रूप में बीसीसीआई ने किसे नियुक्त किया है? तो बीसीसीआई ने रमेश पवार को नियुक्त किया है। तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो यहाँ पे एम के स्टालिन ने, तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री के रूप में एम के स्टालिन ने शपथ ली है। किस पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी के अध्यक्ष का कोरोना बीमारी से पीड़ित होने का निधन हो गया है? वो है आपके चौधरी अजीत सिंह। कौन? चौधरी अजीत सिंह। किस देश ने कोरोना की सिंगल डोज वैक्सीन बनाने में कामयाबी हासिल कर ली है? वो है आपका रूस। लड़ाकू विमान तेजस बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले पद्मश्री से सम्मानित किस वैज्ञानिक का हाल ही में निधन हो गया है? मानस बिहारी वर्मा। कौन? मानस बिहारी वर्मा। महात्मा गांधी के किस पूर्व निजी सचिव का हाल ही में निधन हो गया है? महात्मा गांधी के जो है वी कल्याण। महात्मा गांधी के किस पूर्व निजी सचिव का? तो वो है V Kalyan. Option A the right one. देखिएगा, पहले भारत रत्न प्राप्तकर्ता कौन थे? पहले भारत रत्न प्राप्तकर्ता सीवी रमन। भारतीय नौसेना के अध्यक्ष के पद को क्या कहते हैं? भारतीय नौसेना के अध्यक्ष पद को एडमिरल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एडमिरल। भारत चंद भारत द्वारा चंद्रयान का प्रक्षेपण किस वर्ष किया गया था? 2008 में। भारत द्वारा भारत द्वारा चंद्रयान का प्रक्षेपण 2008 में किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी थाईलैंड की मुद्रा है? थाईलैंड की मुद्रा वृहत जो है ये थाईलैंड की मुद्रा है। प्रतिवर्ष 11 जुलाई को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? 11 जुलाई जो है आपका ये विश्व जनसंख्या दिवस के रूप में मनाया जाता है। केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान सीएलआरआई कहाँ स्थित है? ये आपका चेन्नई में स्थित है। कहाँ स्थित है? चेन्नई में स्थित है। क्लास आपकी लास्ट स्टेज पर है और आपसे रिक्वेस्ट है अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है।
आगे भी हम लोग कंटिन्यू क्लासेस करते रहेंगे साइबेरियाई, क्योंकि अभी आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर सकते हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितना आपने पढ़ना था वो आपने पढ़ लिया। साइबेरिया क्रेन भारत के किस पक्षी अभ्यारण्य में नियमित रूप से आते हैं? तो वो है आपका भरतपुर अभ्यारण्य राजस्थान। संविधान में उल्लिखित मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो वो है आपके उच्चतम न्यायालय। कौन है? संविधान में उल्लिखित मौलिक अधिकारों का जो संरक्षक है वो उच्चतम न्यायालय है। निम्नलिखित में से कौन सा नगर जापान का पिट्सबर्ग के उपनाम से प्रसिद्ध है? वो है आपका यावाता। कौन? यावाता। आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। आज हमने पांच प्रैक्टिस सेट किए हैं और वो जो आपका ये जो जिसके किए हैं वो अरविंद प्रकाशन के किए हैं। आज हमने अरविंद प्रकाशन के पांच प्रैक्टिस सेट कर लिए हैं, ठीक है। बाकी आपका और भी प्रकाशन है उनको भी करवाना है। निम्नलिखित में से कौन बैडमिंटन खिलाड़ी हैं? तो इसमें आपका जो है पीवी सिंधु, साइना नेहवाल, ज्वाला गुट्टा, ये सभी बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट जरूर करके बताइए। नेक्स्ट क्लास का वेट कीजिए, जल्दी ही अपलोड होगी।